हर हर महादेव अभी हम लोग है कमेख्या इस्टेशन पर अभी मैं सुबास और हमारे साथ कम सकम 30 से 40 लोग जो है अभी हम लोग जाने वाले हैं आपका सुल्तान गण्य ब्रह्मकुत्रा ट्रेंड जो है यहां से 2 बचके 35 मीट पर है तो वही ट्रेंड पगर के अभी हम लोग को जल डालेंगे तो इस ब्लोग के साथ बने रहे हर् UV महादेव हर्-Harm law का तक ट्रेंड का इंचिवार कर रहे थे ट्रेंड कम से कम जो है आपका एक से देर घंटा जो है लेट था तो अभी स्ट्वेंड के अंदर जाएंगे उसके बाद जो है क्या क्या हमें मिलता है रास्ते में वह सो आपको दिखाने है कुशिश करेंगे क्या जा है जा हुर सकता है लोग खना करें अप्यो करेंगे वार लेकिंगे तो अभी हम पहुंचे हैं भगाइ वयांके दूलब का सल्कीजी करहने हुं तो इसलथान गंड पहुंच चुके है तीन चार घंटा ट्रेन लेट था लेकिन इस्टेशन पर आप देखें कितने अच्छे तरीके से जो है कावडियों का जो है कि अच्छे तरीके से पंडाल वगएरा बना के ध्यान रखने कोशिश किया गया है यह बहुत अच्छा लगा देखें और पीछे कि अबए होनी के बाद अभी जो है नास्ता करने को निकले है पहले से नाफा कर लेते हैं फिर दो-तीन गौंटे का इस उसके बाद गए और उसके बाद बाबारा की नगरी हम लोग जाने का पूरा प्रियास करेंगे तो बोलियों रहर महादेructor अम चाहां पर निक अरथ मान अभी यहां पे बहुत सांदर मंदिर है अजगेबि- मंदिर है बहुत प्रशद मंदिर है तो वहीं पे जाकर जो वोriódf hero मंदिर मैं मैं कि दिखा दूंग polesama ऑफ दूर देख रहेंगे वहीं है मन्दिर तो दोस्तों यही है आपका अजगेबीनात का मंदिर और इसके सामने ठीक सामने जो देखिए ब्यूटीफुल गंगा हमारे सामने है और सामने आप एक देखर होंगे ब्रीज वो कुछ दिन पहले जो है तूटा था आप लोगे नो शायद नियूज में देखा है तो अभी घ कर लिए तो हम लोगा जो है संकल्प होगे रहा जो है सब कुछ कर लिया गया है पुजा हुजा कर लिये हैं तो अभी कावर बांगा जा रहा है इसके बाद जो है हम जल लेके जो है देवघर की तरफ निकलेंगे तो गंगा जन लेके जो है हम लोग सब जो है निकल चुके हैं 120 किलिमेटर का अभी पदियात्रा होने वाला है जो पैदल ही हम लोगो चलना पड़ेगा तो रास्ते में क्या-क्या देखने मिलता है इस ब्लॉग के मायध्यम साब को दिखाने क कुछिस करेंगे तो जोर से एक बार बोलिए हर हर महादेव 110 किलिमेटर और यहां से देवघर दूर है और हम लोग अभी तक जो है 10 किलिमेटर के असपास जो हम लोग अभी तक चल चुके हैं अभी नेक्स चुपिज हम लोग देखते हैं कहां पर लोपे हैं पर एक बात बता दू जब आप टाउन से निकलेंगे तो ऐसा आपका जो में रोड उधर में बगल में है और इधर कर ठास करके जो हैं जो बोलबम अले हैं जो कवरिया कवर लिके जाते हैं उनके लिए ऐसा रास्ते का प्रबंध किया गिया है यह आपको जो एक दम बावा धाम तक ही ऐसा रास्ता ही अपको मिलते रहेगा जो है यह हम लोग का पहला इस्टोपी है सारा हम लोग का जो दोस्त तब जो भी जितने लोग आये हैं सब यहीं पर जो है आपका रेस करेंगे थोड़ा देर उसके बाद यहां सब फिर आगई के तरफ जो है हम लोग रवाना हो जाएंगे हाएंगे तो आज का जो है इस टॉपिज हम लोगों ने जो है दस बारा किलोमेटर चलने के बाद जो है इस टॉपिज ले लिया यहीं पर खाना पिना हम लोग का हो चुका है और अभी यह मैं आपको दिखाता हूं ऐसे करके जो आम लोग लोग हैं ऐसे करके लाइन से सो रहे हैं इगर में जो है आपका 20 रुपे करके चार्ज लिया है सोने का से लिए कोई बात नहीं तो आज के लिए गुड नाइट मिलते हैं का रहर महादेव आज हमारा जो है चलने का आज दूसरा दिन है सुगह सुपह उखे है तब इधर के लिए सुपह सुपह फ्रेश हो के जो है सुबाचे बजी हम निकल चुक है है पैदल यत्रा के लिए मुज़ों ने से मुश्किल 3-4 किलम्टर हम लोगों ने विद्ध्र कवर अब कि चलने के बाद हमारे हम आने वाला है वहां पे रुकेंगे ज़ोरा थे अराम वग़ए में पाव में दर्द होना कोई बड़ी बात नहीं है तो देखिए पाव में दर्द है लेकिन इस बात कभी खुछी है दो कदम और बाबा की तरफ जो है बढ़ा चुके है जो बहुत जल्दी जाकर जो है जल डालेंगे तो बोलिये जोर से हर हर महादेव इस अब बहुत में बोला है दानी बमदान करें अबाबा भोले नाग देरा पाव को यहीं नाग भुग दिया गला में नदी में जो चंकर भगवान अपना गला का माला मने ने तो अराम करने के लिए बैठें है तो हमारे सफेर बहिया मिले है और इढर में देखिये हर हर महादेव तो अभी साम का बजा है चार अभी हम लोग निकल चुके हैं फिर बाबा की नगरी के लिए क्योंकि दिन में था बहुत ज्यादा धूप और नीचे का भी गरम हो गया था इसलिए सोचे थोड़ा रेस्ट ले लेते हैं जितना चल सके चलें और अभी देखिए बाबा की क्रिपास से और कितना चलेंगे वह मैं आपको बता ही दूँगा तो लेगिन एक चीज अच्छा लगा यह जो जहां से हम लोगों ने स्टार्ट किया है सुनने आता है जो जहां तक बाबा की नगरी है वहां तक ऐसे ही आसपास में जो है आपको ठेहरने के लिए खाने पीने का जो है कोई दिक्कत नहीं होने वाला है और बॉल बॉम हरहर महादेव सब लोग जो है अभी हम लोग खेरा पहुंचे है मनिया मोर में है यहां से एक किलो मिटर दूर है तो वहीं पर जाके जो हम जो रुकेंगे अराम करेंगे उसके बाद फिर आगे का सिफरते किया जाएगा तो प्रेम से बोल लिया हर हर महादेव झाल